dubai जैसी कंट्री में अगर business का सेटअप करना है, अगर आपकी कंपनी एफ जेड ई में आती है मतलब फ्री, तो वो एक करोड़ का कर्जा भी उस दस लाख से ही उतनी ही देनदारी आपकी बनती है। उसके अलावा अगर कोई भी कर्ज। This video is powered by Mettas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior, franchise showroom pan India. Hi friends, क्या आप अपने business को ग्लोबल ले जाना चाहते हैं? तो आज हम बात करते हैं कि dubai में अपने business का सेटअप कैसे तैयार करें। Go global and set up your business in Dubai. कहते हैं हबीबी dubai में आपका स्वागत है। तो बात करते हैं क्या स्टेप्स हैं जिन्हें हमें समझना होगा कि हम अपने business का सेटअप आसानी से dubai में कर पाएँ, और एक बार जब dubai में हमारा business अच्छे से सेट हो जाए ना, तो उसके बाद विश्व के हर देश में अपने business को लेकर जाएं। सबसे पहला काम है आइडेंटिफाई योर business एक्टिविटी। आप पहले आइडेंटिफाई करें, डिसाइड करें कि आपके business की एक्टिविटी क्या है, किस तरह का business है, आपका ट्रेडिंग बेस्ड business है, मैन्युफैक्चरिंग बेस्ड business है, या किसी तरह की support and services based industry आप चला रहे हैं। उसके बाद hire a business consultancy organisation और अ कंसल्टेंट। फ्रेंड्स, किसी भी देश में अगर आपको business सेटअप करना है तो उस देश के रूल एंड रेगुलेशंस को समझने के लिए, टर्म्स एंड कंडीशंस को समझने के लिए और वहाँ की लोकल अथॉरिटी से कांटेक्ट करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप वहाँ की कंसल्टेंसी को हायर करें या ऐसे कंसल्टेंट को हायर करें जो आपको वहाँ की सारी guidelines, terms and condition, rule and regulations और स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ में आपको सपोर्ट कर पाए। तो सेकंड स्टेप क्या है, hire a business consultancy organisation और अ कंसल्टेंट। उसके बाद डिसाइड योर ट्रेड नेम। कहते हैं ना कि आपको कोई भी ट्रेड करना है, कोई भी business करना है, सबसे पहले ट्रेड नेम आपका होना चाहिए। और dubai जैसी कंट्री में दो तरह से ट्रेड नेम होता है, एक एलएलसी और FZE। LLC stand for limited liability company, एक ऐसी कंपनी जहां पर आपकी लाइबिलिटी लिमिटेड है। इन केस जैसे इंडिया में भी होता है, इंडिया में हम जब प्राइवेट लिमिटेड कंपनी खोलते हैं तो उसकी जो शेयर कैपिटल है, ऑथराइज शेयर कैपिटल है, वो एक लिमिटेड होती है। आपके पास जितनी इक्विटी है उतनी ही देनदारी आपकी बनती है। उसके अलावा अगर कोई भी कर्ज या कोई भी लोन या कोई भी लाइबिलिटी उस कंपनी के ऊपर है तो उसकी देनदारी आपकी नहीं है। उदाहरण के लिए मान लीजिए आपकी कंपनी की जो इक्विटी है वो टेन लाख रुपये है और कंपनी के ऊपर एक करोड़ का कर्जा भी है ना, तो वो एक करोड़ का कर्जा भी उस दस लाख से ही भुगतान किया जा सकता है। उसमें जितनी एसेट्स हैं, जितनी लाइबिलिटीज़ हैं और जितनी देनदारियाँ हैं, सब उसी के हिसाब से कैलकुलेट की जाती हैं। उसके अलावा अगर आपकी कंपनी एफ जेड ई में आती है मतलब फ्री जोन एस्टाब्लिशमेंट, dubai जैसी कंट्री ने ना बहुत सारे ऐसे जोन बनाए, इकोनॉमिक सोशल जोन, जहाँ पर इस तरह के बिजनेसेस लगाए जा सकते हैं जिससे dubai का एक्सपेंशन हो, dubai में business की अपॉर्चुनिटीज़ का एक्सपेंशन हो, dubai में business तेज़ी से आगे बढ़े और ग्लोबल जाए dubai, उसके लिए उन्होंने फ्री जोन एस्टेब्लिशमेंट किया है। कुछ ऐसे जोन डिसाइड किए हैं जहाँ पर वो बहुत सारी सब्सिडीज़ भी देते हैं, फैसिलिटीज़ भी देते हैं। कई बार तो आपको जो प्रॉपर्टी ऑन रेंट है वो भी बहुत नॉमिनल में मिल जाती है, है ना। तो आप देखें आपका business किस कंडीशन में आता है। एक्वायर अ business वीज़ा। अब business वीज़ा एक्वायर करने से पहले ना आपको कुछ बेसिक स्टेप्स लेने पड़ेंगे। business वीज़ा बहुत आसानी से मिल जाता है, पर ऐसा नहीं है कि आप पहले business वीज़ा बनवा लें उसके बाद में आप dubai चले जाएं और वहाँ के business ना करें, आप रहने लग जाएं। तो business वीज़ा बनने से पहले आपको ज़रूरत है बहुत सारी कंपनी के जितने डॉक्यूमेंटेशन एंड प्रोसेस हैं <clears throat> वो कंप्लीट करना और उसके बाद business वीज़ा के लिए अप्लाई करना। साथ साथ रजिस्टर योर कंपनी। हमारे इंडिया की तरह नहीं है। इंडिया में क्या प्रॉब्लम है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी आकार में किसी भी प्रारूप में business को शुरू कर देता है और बाद में जैसे जैसे ज़रूरत पड़ती है वैसे वैसे वो डॉक्यूमेंटेशन एंड प्रोसेस को कंप्लीट करता जाता है। dubai जैसी कंट्री में अगर business का सेटअप करना है तो सारे स्टेप्स पहले करने होंगे। कंपनी के फॉर्मेशन से लेकर गवर्नमेंट के terms and condition, rule and regulation and licensing को कंप्लीट करने के बाद ही आप वहाँ business का एस्टेब्लिशमेंट कर सकते हैं। उसका आपका क्या करना है, रजिस्टर योर कंपनी, अपनी कंपनी को रजिस्टर करना है। और कंपनी को रजिस्टर करने के अलग अलग प्रारूप होते हैं, जैसे इंडिया में होते हैं, आप एलएलसी बना सकते हैं, आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बना सकते हैं, आप लिमिटेड कंपनी बना सकते हैं, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। Apply and acquire your trade licence from DED. DED stands for Department of Economic Development. Dubai government ने ना एक ऐसा डिपार्टमेंट डेवलप किया हुआ है जिसका काम ही business के सेटअप्स को करना है। तो वहाँ से आपको डिसाइड करना होगा, आपको अप्लाई करना होगा अपने ट्रेड लाइसेंस के लिए। और ट्रेड लाइसेंस भी तीन तरह का हो सकता है। आप कॉमर्शियल एक्टिविटी करते हैं, आप प्रोफेशनल एक्टिविटी करते हैं, या आप इंडस्ट्रियल एक्टिविटी करते हैं। तो जिस तरह की आपकी एक्टिविटी रहेगी डीईडी से उसी तरह का लाइसेंस आपको एक्वायर करना पड़ेगा। फाइन। उसके बाद जो नेक्स्ट है मेंबरशिप ऑफ डीसीसीआई। ठीक इसी तरह से हमारे भारत में भी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे दिल्ली गवर्नमेंट की एक ऑर्गेनाइजेशन है Delhi chamber of commerce and industry, India की है Indian chamber chamber of commerce and industry, Bawana chamber of commerce industry, Sikh chamber of commerce and industry, ऐसे बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं। लेकिन dubai की जो मेंबरशिप आपको लेनी होगी, Dubai chamber of commerce and industries की ऑर्गेनाइजेशन की मेंबरशिप आपको लेनी पड़ेगी, ताकि वहाँ पर आप एक तरह से रजिस्टर्ड मेंबर हों और आपको ऑथराइजेशन में बहुत फैसिलिटीज़ मिलें और आप एक तरह के ग्रुप में हों जहां पर आप business आसानी से कर सकते हैं। उसके बाद apply at the ministry of labour, ताकि आप वहां पर जो business कर रहे हैं मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के अंतर्गत आपको अपनी कंपनी को रजिस्टर करना होगा। कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉय आपके साथ काम करेंगे, उन एम्प्लॉयज़ का कंप्लीट डॉक्यूमेंटेशन, प्रोसेस, सिस्टम और उनको उनके प्रति आपकी क्या लाइबिलिटीज़ हैं और आपके प्रति उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, ये सारी के सारी टर्म्स एंड कंडीशन लिखी होती है, ताकि कोई भी एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को एक्सप्लॉइट ना कर पाए, किसी तरह से उसका शोषण ना कर पाए। ठीक उस तरह से एम्प्लॉय भी किसी भी तरीके से एम्प्लॉयर पर कोई प्रेशर ना बना सके। इसके लिए ज़रूरी होता है कि वहाँ पर आप मिनिस्ट्री ऑफ लेबर में अपना रजिस्ट्रेशन कराएं और जितने भी एम्प्लॉयज़ आपके पास हैं, रजिस्टर और ऑल एम्प्लॉयज़, इन दैट रजिस्ट्रेशन आपके कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ हैं, उसमें इंडियन कितने हैं, dubai के कितने लोग हैं, या अदर कंट्री से कोई व्यक्ति आपने हायर किया है तो वो कितने लोग हैं, उनके सारे डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस एंड सिस्टम वहाँ पर रजिस्टर किया जाता है। उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, रेंट एंड ऑफिस स्पेस या फैक्ट्री स्पेस या सेटअप स्पेस, जो भी आपका स्पेस है वो आपको वहाँ पर रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने का मतलब क्या है कि दो तरह के स्पेस होते हैं, एक वर्चुअल स्पेस होता है और एक फिजिकल स्पेस होता है। वर्चुअल स्पेस का मतलब क्या है कि आपने वहाँ पर सेटअप नहीं बनाया। फॉर एग्जांपल आप कंसल्टिंग ऑर्गेनाइजेशन है तो आपने वर्चुअल स्पेस वहाँ पर ले लिया जहाँ पर आपके एक खाली हेल्प डेस्क स्पेस बना हुआ है, या वहाँ पर आपका केवल डॉक्यूमेंटेशन, मेल आना मेल जाना, या कोई हार्ड कॉपी ऑफ लेटर वहाँ पर रिसीव हो रही है, वो आपको वहाँ आसानी से मिल जाए, तो वर्चुअल स्पेस वहाँ पर आपको मिल जाता है, ऑफिस मिल जाता है। उसके अलावा इजराइल रजिस्ट्रेशन भी वहाँ पर लेना होगा। इजराइल रजिस्ट्रेशन का मतलब है कि आप वहाँ के एक परमानेंट टेनेंट हैं जिसके लिए आपके पास एक कॉन्ट्रैक्ट है और कॉन्ट्रैक्ट का आपको एक नंबर मिला हुआ है ताकि आपके पास एक ऑथराइजेशन हो कि ये स्पेस आप यूज़ कर रहे हैं अपने business एक्टिविटी के लिए। तो ये सारे स्टेप्स हैं, जब आप इन सभी स्टेप्स को आसानी से फॉलो करते हैं तो आप business का एस्टेब्लिशमेंट करने से पहले का सारा प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं। और जब ये सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है और आप अपनी कैपिटल अपनी कंट्री से उस कंट्री में ले जाते हैं, इंट्रोड्यूस कर देते हैं, वहाँ का जो आपने कंपनी फॉर्मेशन किया है, बैंक अकाउंट खोला है, उसमें आप डिपॉजिट कर देते हैं, फिर वहाँ की ट्रांजैक्शन आप आसानी से करके अपने business का सेटअप कर सकते हैं। आपको इंफ्रास्ट्रक्चर लगाना है, आपको मशीन्स एंड टूल्स बाय करने हैं, आपको ऑफिस सेटअप बनाना है, इन आपका फिक्चर एंड फिटिंग्स करना है, जितना भी एक ऑफिस सेटअप पे रिक्वायरमेंट होता है वो सारा का सारा सेटअप करने के बाद आप अपने business को प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से एस्टेब्लिश करके कंज्यूमर तक या बी टू बी सेगमेंट तक अपने business को पहुंचा सकते हैं। आज हमारी कंपनी भी बहुत कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट करती है। आज हमारे पास ऐसे एसोसिएट पार्टनर भी हैं जो dubai में हैं लेकिन काम हमारे साथ इंडिया में करते हैं, और वो लोग हमारे मटेरियल को बिना हमारे कंपनी के वहाँ रजिस्ट्रेशन के सेल करते हैं क्योंकि उनकी कंपनी वहाँ रजिस्टर है और हम यहाँ से सप्लाइंग कंपनी के रूप में उनके लिए काम करते हैं। मतलब हमारी कंपनी एक इंडियन कंपनी है और वहाँ पर जो रजिस्टर कंपनी शेख्स की है या जो इंडियंस वहाँ पर है उनकी है, वो लोग वहाँ की कंपनी में हमसे मटेरियल इंपोर्ट करते हैं। मतलब हम यहाँ से एक्सपोर्ट करते हैं और वो हमारे यहाँ से अगर बोलेंगे तो इंपोर्ट करते हैं। तो मेटास ओवरसीज लिमिटेड जो स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन बनाती है, हमारी कंपनी भी dubai में business करती है, लेकिन हमने वहाँ business सेटअप नहीं किया हुआ क्योंकि हमारे वहाँ एसोसिएट पार्टनर हैं जो हमारे बिहाफ पर वहाँ काम करते हैं और उनके बिहाफ पर हम इंडिया में काम करते हैं। तो ये भी एक तरीका हो सकता है dubai जैसी कंट्री में business को सेटअप करने का। या तो आप अपनी कंपनी को वहाँ रजिस्टर करके सारे terms and condition and rule and regulations को फॉलो करके अपना business सेटअप वहाँ बनाएं, या एसोसिएट पार्टनर बनाकर या एक तरह से ज्वाइंट वेंचर करके आप वहाँ की कंपनी से टाई अप करके भी इंडिया में बैठकर dubai के साथ काम कर सकते हैं। और यदि आपके मन में business से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे ज़रूर पूछें।
कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr.amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।